हाय, ये कैसे हो आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो मैं आज एक छोटे सी बेबी के लिए हाफ स्वेटर बना रही हूँ। तो ये स्वेटर मैं तीन से छः महीने तक के बच्चे के लिए बना रही हूँ। इसमें मैंने 126 फंदे डाले हैं ऐसे। तो बॉर्डर मैंने एक साथ बना लिया। तो मैंने 10 सिलाई का बॉर्डर बनाया पहले 126 फंदे डाल के। इस तरीके से मैंने पहले बॉर्डर बना लिया। फिर मैंने क्या करा, बॉर्डर के बाद पाँच फंदे इधर उल्टे कर दिए और पाँच फंदे इस साइड उल्टे कर दिए, ताकि मैं जब सिलूँगी तो नीचे से ही मेरे फंदे उल्टे उल्टे चलेंगे, तो ऊपर में मुड्डे के भी यही बॉर्डर चलेगा मेरा। एक साथ ही मैं बॉर्डर बना रही हूँ मुड्डे के लिए भी। यहाँ पे मैंने दस फंदे उल्टे कर रखे हैं, पाँच फंदे इस पेज के लिए, पाँच फंदे इस साइड के लिए। तो यहाँ पे मैं फिर जब अलग करूँगी तो पाँच पाँच फंदे इधर से इधर ले लूँगी। अब बाकी मैं प्लेन बना रही हूँ, इसलिए मैंने पहले शुरू से नहीं दिखाया। तो मैंने सिर्फ यहाँ पे फंदे डाल के इतना बना के अब मैं दिखा रही हूँ। तो आगे जाके मैं अभी पूरा नहीं हुआ ये, अभी थोड़ा सा और बनाना है मुझे ये, क्योंकि थोड़ा सा बच्चा छः महीने तक पहन लेगा। ये तीन से छः महीने तक के बच्चे के लिए। तो इस तरीके से मैं प्लेन बना रही हूँ स्वेटर। ये मैं दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ, तो आप अपने ऊन के हिसाब से सिलाई लीजिएगा। और ये मैं उल्टे फंदे इस तरीके से बना रही हूँ ताकि इसमें मेरी सिलाई भी अच्छी आएगी और मेरे मुड्डे के लिए जो मैं बगल घटाऊंगी उसके बाद मैं कहाँ से फंदे घटाऊंगी ये मैं आगे जाके बताऊंगी। तो अभी मैं इसमें और बनाऊंगी, तब जाके फिर मैं जब पूरा हो जाएगा फिर मैं बताऊंगी कि किस तरीके से मैं अलग अलग पेज करके मुड्डा घटा रही हूँ, किस तरीके से मैं इसका गोल गला बनाऊंगी, कि किस तरीके से मैं फिर गोल गले के लिए घटाऊंगी। तो अभी मैं थोड़ा सा पहले और बना लूँगी, तब जाके ऊपर दिखाऊंगी मैं कि कितना बनाना है मुझे। अभी पूरा नहीं हुआ, थोड़ा सा और बनाना पड़ेगा मुझे ज़रा सा। तो आप भी अपने बच्चे के लिए इस तरीके से अगर आपके पास कोई भी कलर की ऊन हो तो हाफ स्वेटर बनाना चाहो तो इस तरीके से बना सकते हो। तो ये सिर्फ प्लेन बनाना था, इसलिए मैं पहले वीडियो नहीं बनाई शुरुआत से। तो मैं अब ऊपर मुड्डा दिखाना था कि मुड्डा गले कैसे छाँटेंगे इसमें और कितना बड़ा स्वेटर बनेगा। तो ये बाकी मैं पूरा वीडियो में बताऊंगी कि किस कितना बड़ा बनाया स्वेटर और बहुत कम ऊन लगेगी इसमें। तो ये मैं जब पूरा हो जाएगा उसके बाद बताऊंगी कि कितने ऊन में मेरा स्वेटर तैयार हो गया।
तो पहले बना लेती हूँ, फिर दिखाऊँगी। तो इतना मैंने बना लिया। अब मैं क्या करूँगी, देखो चार फंदे मैं इधर छोड़ूँगी, चार इधर, दो फंदे मैं घटाऊँगी। तो अभी मैं देखो एक, दो, तीन, चार चार मैंने बॉर्डर के बना लिए और दो फंदे मैंने और बना लिए। अब मैं यहाँ से वापस हो जाऊँगी। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा गैप देने के लिए दो फंदों का यहाँ पे घटाई करूँगी। तो इस तरीके से देखो चार उधर रह जाएँगे, चार इधर, दस फंदे थे मेरे तो एक फंदा मैंने घटा लिया। तो ये दोनों तरफ़ से, दोनों तरफ़ एक एक फंदे और थे तो ये मैंने घटा दिए दो। अब मैं इसको उल्टी सिलाई बना लूँगी सारी इस तरीके से। अब उल्टी सिलाई मेरी पूरी हो गई है। अब यहाँ पे मेरे पांच फंदे हैं तो पांच फंदों का एक फंदा तो मेरा सिलाई में चला जाएगा, इसलिए मेरे ये पांच फंदे हैं। उधर मैंने एक फंदा घटा लिया। तो अब मैं इसको सीधा बनाऊंगी किनारे वाले को। अब बाकी मैं उल्टे बनाऊंगी। अभी मैं उल्टा बना के ला रही थी सारा एक किनारी, क्योंकि ये सिलाई के लिए जाएगा। अब मुझे क्या करना है, देखो ये मेरे चार फंदे हो गए। अब ये उल्टा और ये सीधा, इन दो फंदों का मैंने, क्योंकि मुझे अब चार ही फंदे रखने हैं, एक फंदा मेरा यहाँ घट गया और यहाँ तक मेरा सिलाई में आ जाएगा ये, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक फंदा और कम कर दिया, क्योंकि मुझे दोनों तरफ से बराबर ही लाने हैं। तो चार फंदे मेरे इधर हैं बॉर्डर के, तो चार फंदे इधर हो जाएंगे। अब मैंने दो का एक कर दिया, अभी मैं ऐसे बना के ले जाऊंगी और वहाँ मेरे उल्टे फंदे से पहले दो का एक बना दूंगी और बाकी मैं चार फंदे अपने बॉर्डर के उल्टे बना दूंगी। इस तरीके से ये मुड्डे की घटाई भी हो रही है और इसकी लंबाई भी होगी। और इसका जब मैं देखूंगी कि मुझे कितने फंदे घटाने हैं, कितने रखने हैं ऊपर, तो उस हिसाब से फिर मैं गोल गला बनाऊंगी। और ऊपर साइड में मेरे ये चार फंदे ये हैं और बाकी मैं ऊपर जो रखूँगी कंधे में हाफ स्वेटर के लिए, तो कंधे में जो फीतियाँ जाएगी ऊपर को, तो उसमें मैं दस से बारह फंदे रखूँगी। तो वो मैं फिर बाद में देखूँगी जब मेरे गोल गला घट जाएगा। और अभी मैं प्लेन बनाऊँगी, तो मैं यहाँ तक ले आ गई हूँ। अब यहाँ भी मैं दो का एक कर दूँगी और उधर से भी मैंने दो का एक कर दिया। तो मैं इनको हर सीधी सिलाई पे तब तक घटाती ले जाऊंगी जब तक मेरे को देखना होगा कि मुझे गोल गले में कितने फंदे घटाने हैं। अब मेरे पास ये दो फंदे सीधे हैं, तो मैं पहले इसको इस तरीके से आगे से सिलाई डाल के दो का एक बना दिया, फिर धागा आगे को कर, कर लिया मैंने, और फिर मैं अपने तीन फंदे उल्टा और एक फंदा मेरा किनारे का। अब मुझे यहाँ से फिनिशिंग देनी है, ये मेरा मुड्डा घट गया। अब यहाँ से फिनिशिंग आएगी तो मैं किनारे का एक फंदा सीधा बनाऊंगी और आते हुए मैं इसको उतार दूंगी और बाकी सब मैं उल्टे बना दूंगी। तो हर सीधी सिलाई पे मैं दो का एक बनाती जाऊंगी।
दोनों साइड से एक एक फंदा घट जाएगा मेरा। तो फिर मैं जब गोल गले के लिए देखूँगी, मुझे तब तक ही घटाने हैं। जब तक मुझे देखना है कि मुझे कितने फंदे घटाने हैं गले में। तो पहले मैं थोड़ा सा घटा लेती हूँ इसमें, चार चार फंदे, तीन तीन चार चार फंदे घटा लेती हूँ। फिर उसके बाद देखूँगी, क्योंकि हाफ स्वेटर है तो बहुत फैला हुआ गला भी नहीं चाहिए और बिल्कुल मुझे गोलाई में चाहिए गला। तो गले की घटाई तक जब तक आ जाएगा, क्योंकि जब हम मुड्डा घटाते हैं तो उससे एक से डेढ़ से दो ढाई इंच तक पहले बुनना होता है, तब गोल गला घटेगा। तो ये छोटे बच्चे का है तो एक थोड़ा कम बनेगा क्योंकि इसकी बड़ी जल्दी घटाई हो जाएगी। तो मैं देखती हूँ कितना दो इंच बनाती हूँ या डेढ़ इंच बनाती हूँ तो मैं लंबाई तभी बता सकती हूँ जब मैं पहले इसको बना लेती हूँ वहाँ तक। तो फिर मैं आगे दिखाती जाऊँगी कि किस तरीके से बन रहा है ये। बाकी अभी तो प्लेन ही बनाना है सारा। तो उल्टी सिलाई पूरी हो गई, सीधी, सीधा फंदा मैंने उतार लिया। फिर धागे को मैंने आगे करके तीन फंदे अपने बॉर्डर के उल्टे बना लिए। फिर धागे को पीछे करूँगी और इस फंदे को उतार के इस तरह का शिफ्ट करूँगी और ऐसे दो का एक कर दूँगी। बस इसी तरीके से बनाना है मुझे। और यहाँ पे जो मैंने फंदा घटाना है इस साइड को, तो उसको इस तरीके से सिलाई को इस तरीके से करके घटाऊंगी। और ये फंदा जो घटाया इसको फंदे को शिफ्ट करके ऐसे करके घटाया। तो इस तरीके से आप भी घटाइएगा। तो ध्यान से देखोगे वीडियो तो आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले थोड़ा बना लेती हूँ मैं, जब तक मेरे गले की घटाई, जब तक मुड्डे की घटाई पूरी होती है, फिर मैं जाके जब गोल गले की घटाई के लिए आएगा तो फिर मैं आगे दिखाती हूँ। तो थोड़ा सा बना लेती हूँ पहले। अब मैंने यहाँ पे पाँच पाँच फंदे घटा लिए। पाँच फंदे मेरे इस साइड को घट गए और पाँच ही फंदे मेरे इस साइड को घट गए। अब मैं थोड़ी सी देर, कम से कम मैं चार से छः लाइन तक सारे फंदे उल्टे उल्टे बना के ले जाऊंगी, फिर जाके मैं गले की घटाई करूंगी, क्योंकि तब तक मेरा ये मुड्डे की लंबाई हो जाएगी। अभी इतना है तो छः दूनी बारह, तो कम से कम पाँच या छः गांठ मैं ऐसे उल्टी बनाऊंगी दस से बारह सिलाई तक। तो मैं देखती हूँ दस सिलाई में अगर पूरा हो जाता है तो मैं दस सिलाई बनाती हूँ, नहीं तो मैं बारह सिलाई बनाती हूँ। तो एक आगे से भी उल्टा बनाऊंगी, पीछे से भी उल्टा बनाऊंगी। तो पहले मैं इतना बनाऊंगी तभी पता चलेगा कि मेरी गले की घटाई के लिए हो गया पूरा। उसी हिसाब से फिर मैं गले की घटाई करूँगी। तो अभी मैंने फंदा नहीं घटाना, इस लाइन में कोई फंदा नहीं घटाया मैंने, न मैंने इधर फंदा घटाया ना इधर घटाऊंगी। तो सारे फंदे मैं उल्टे बना के ले जाऊंगी। तो ये मेरे बॉर्डर के लिए बन जाएगा। ये गले के नीचे को बॉर्डर जो आएगा तो फिर मुझे बाद में बॉर्डर नहीं उठाना पड़ेगा, एक ही साथ हाफ स्वेटर का बॉर्डर भी साथ साथ ही बन जाएगा। तो दोबारा से नहीं बनाना पड़ेगा, क्योंकि बगल के साइड से मैंने देखो जहाँ से मैंने आर्म होल घटाया, यहाँ से भी मेरे ये बॉर्डर जा रहा है, ये दोनों तरफ़ से। और ये भी मेरे उल्टा बना लूँगी तो मैं छः लाइन तक या पाँच लाइन तक, पाँच गांठे तक ऐसे बनाती हूँ। फिर अगर मुझे लगा कि मेरे पाँच गांठे तक गले की घटाई हो गई तो फिर बीच में मैं गले की घटाई कर दूँगी। तो फिर मैं पहले थोड़ा सा इतना बना लेती हूँ, फिर आगे जाके बताऊँगी कि किस तरीके से गले की घटाई करी और कितनी लंबी बना रही हूँ मैं गले की घटाई करके, कितने फंदे घटा रही हूँ पहले गले में। तो मैंने यहाँ पे <clears throat> दस सिलाई बना ली। अब ये मेरी ग्यारह बारहवीं सिलाई देखो आ रही है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः गांठें हो गई मेरी। तो मैं इसी गांठ में यहाँ से फंदे घटाना शुरू करूँगी। तो मैंने यहाँ पे पहले मुड्डे के लिए जो <clears throat> मेरी बेल्ट पट्टी जाएगी ऊपर को, तो उसके लिए मैं बारह फंदे निकालूँगी। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः दूनी बारह। उसके बाद मैं गोल घटाई के लिए तीन फंदे एक बार घटाऊंगी, दो फंदे एक बार घटाऊंगी और एक फंदा एक बार घटाऊंगी। तो इतने फंदे मैंने इधर रख दिए। अब मैं बीच में देखो कितना घटाती हूँ, तो बीच में मेरे शायद चौदह या पंद्रह फंदे घट जाएंगे। तो एक इस तरीके से मैं पहले बीच में गोल गले के लिए फंदे घटा लूँगी। तो दो फंदे घट गए, तीन, सॉरी सीधी साइड से घटाना था, सीधा बना के घटा रही हूँ, मैंने खोल दिया था। तो ये हो गए मेरे दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस। अब मैं पहले फंदे गिन लेती हूँ कितने रहते हैं। तो मेरे बारह फंदे पहले चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः, बारह हो गए, तीन दो एक। अब मुझे तीन फंदे और घटाने, चार फंदे, सॉरी चार फंदे घटेंगे अब मेरे। तो जितने फंदे बीच में रखने हैं मुझे, साइडों में रखने हैं घटाने के लिए, वो मैंने निकाल लिया और बाकी फंदे हमारे घट जाएंगे। तो इस तरीके से ये गले की घटाई आएगी। और बाकी मैं दोनों साइडों से उल्टा उल्टा ही बना के ले जाऊंगी। अब मेरी ये उल्टी बेल्ट चलेगी, तो ये जब मेरे बारह फंदे इधर रह जाएंगे, बारह इधर रह जाएंगे, तो मैं बेल्ट अपने मुड्डे के हिसाब से बना लूँगी कि बच्चे का कितना आता था, पाँच इंच के करीब, साढ़े चार पाँच इंच के करीब यहाँ से मैं उसको नाप लूँगी पहले कि कितना रखना है मुझे। तो फंदे मेरे घट चुके हैं, अब बाकी फंदे मैं उल्टे बनाऊंगी। फिर मैं अगली सिलाई में तीन फंदे और घटाऊंगी, और फिर उसकी अगली सिलाई में फिर दो फंदे घटाऊँगी, फिर एक फंदा घटाऊँगी। तो इस तरीके से मैं फंदे घटाऊँगी और फिर मैं अपनी पहले एक साइड की बेल्ट बना लूँगी। तो मैं दोनों तरफ़ से ऐसे ही बनाऊँगी, आगे का पीछे का पेज कि कहीं से भी बच्चा पहन सके। तो इसमें भी मैं ऐसे ही पहले मुड्डे में ये इधर से फंदे घटा के ले जाऊँगी थोड़े से, इसी तरीके से ज़्यादा नहीं घटाऊँगी और उसको, इसको थोड़ा सा ज़्यादा बना के घटाऊँगी। यहाँ पे मैंने ये पाँच लाइन एक, दो, तीन, चार, पाँच, छठी लाइन में घटाया तो उसको मैं थोड़ा सा ऊपर जाके घटाऊँगी, लेकिन यहाँ से मैं इतने ही पाँच पाँच फंदे घटाऊँगी, सेम इसी तरीके से घटाऊँगी उल्ट पीछे साइड का, और थोड़ा सा गला ऊपर को करूँगी हल्का सा, क्योंकि दो तीन सिलाई फालतू करूँगी, नहीं तो ज़्यादा लटक जाएगा गला नीचे, तो गोलाई दोनों तरफ़ आएगी और ये उल्टा दोनों तरफ़ बराबर पे ही जाएगा। इसी तरीके से जैसे मैंने ये बनाया ऐसे ही मैं पीछे का पल्ला भी बनाऊँगी। तो मैं पहले एक हिस्सा बना लेती हूँ, फिर दिखाऊँगी आगे। तो गले में हमारी फिनिशिंग आनी चाहिए, तो इसलिए मैं किनारे का फंदा, लास्ट का फंदा बुनूँगी नहीं, मैंने ऐसे ही उतार लिया। अब मैं यहाँ से देखो क्या करूँगी, फिर इस तरीके से इसको उतारूँगी और इसके ऊपर गिरा दूँगी ताकि हमारी ये फिनिशिंग सही से आए। फिर एक फंदा मेरा घट गया, फिर ये दूसरा फंदा घट गया, फिर ये तीसरा फंदा घट गया। तो इस तरीके से ही गोलाई आएगी। देखो कितने सफाई से आ रहा है, एकदम से सफाई से आ रहा है। बाकी फंदे फिर मैं उल्टे बनाऊँगी, फिर आगे मैं दो फंदे ऐसे करूँगी, इसको बुनूँगी नहीं उल्टी साइड से, जब सीधी साइड आऊँगी तो उसको उसके ऊपर गिरा दूँगी, फिर एक फंदा और बना दूँगी। तो इस तरीके से गलाई, गले की गोलाई जो बॉर्डर साथ में बनता है इस तरीके से आती है गले की गोलाई। तो ऐसे ही मैं फिर दोनों तरफ से मेरा सीधा फंदा आ जाएगा, एक इधर से सीधा आ जाएगा और इधर से भी मेरा सीधा जा रहा है। तो जो मेरी बेल्ट बनेगी ऊपर को, जो फीतियाँ बनेगी हाफ स्वेटर की, तो वो एकदम सफाई से आएँगी, अच्छे से आएँगी। तो इसको बना लेती हूँ पहले। उल्टी सिलाई में कोई फंदा नहीं घटाना हमने, सिर्फ इसको हमने बिना बुने उतार देना है, तो एकदम से सफाई से आ जाएगा। तो मेरा स्वेटर तैयार हो गया। देखो यहाँ पे मैंने एक क्रोशे की, सिंगल क्रोशे की एक लाइन बना ली, तो थोड़ा सा और टाइट सा हो गया, तो अच्छा लग रहा है, नहीं तो थोड़ा उल्टा फंदा जाता है तो खुला खुला लगता है, लूज टाइप का लगता है। अब मैंने पीछे देखो कितना बनाया, चार लाइन मैंने ऊपर बनाई है घटाने के बाद, तो मैंने सारे फंदे एक साथ घटा दिए थे और चार लाइन और बनाई, बारह फंदे इधर रखे, बारह फंदे इधर रखे पीछे हिस्से में। तो गला थोड़ा पीछे से भी थोड़ा सा गहरा है और आगे से भी, तो इस तरीके ताकि बच्चे की गर्दन पे चुभे ना, इस तरीके का बना दिया। अब यहाँ तो मेरी पहले ही देखो इस तरीके का बना है तो सिलाई हो रखी है। अब यहाँ पे मैं सिलाई कर रही हूँ मुड्डे की, मेरे ये बॉर्डर तो बन ही चुके हैं, गले का बॉर्डर बन चुका है, तो स्वेटर मेरा तैयार हो गया।
अब यहाँ पे मैं जो सिलाई कर रही हूँ तो ये उल्टे फंदों का एक फंदा जो मैंने एक्स्ट्रा रखा था तो इसका ये एक फ़ायदा होता है। तो देखो सिर्फ हमने उल्टे फंदे का ये गांठ उठानी है और ऐसे खींच देना है, क्योंकि हमें इसके गांठ पे गांठ मिलानी है। तो देखो ये इस तरीके से कि गांठ मिला ली मैंने। अब मुझे फिर इधर वाली उठानी है एक बारी, एक बारी इधर वाली उठानी है। तो इस तरीके से इसकी सिलाई हो जाएगी और पता भी नहीं चलेगा, अंदर भी सफाई से आ जाएगा। तो ऐसे मैं इसकी सिलाई कर लेती हूँ पहले यहाँ तक, बस सिलाई इतनी है और उसके बाद मैं अपलोड कर दूँगी। तो स्वेटर तैयार हो गया, थोड़ी सी फिनिशिंग देनी पड़ेगी बस। और अगर आपको लगता है कि आपका बगल भी ज़्यादा लूज हो रहा है तो आप एक क्रोशे की लाइन इसमें भी बना सकते हो, लेकिन मैं बनाऊंगी नहीं इतना, तो बच्चे को थोड़ा सा हाथ डालने के लिए चाहिए होता है। तो मैंने ये नाप के ही उसी हिसाब से बनाया कि तीन से छः महीने का बच्चा पहन सके। और गले में ज़रा थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा था, इसलिए मैंने एक सिंगल क्रोशा की एक लाइन बना दी। अब फिट आ गया गला, तो बच्चे का सर इतना ही बड़ा होता है तो आराम से आ जाएगा। तो आप भी इस तरीके से बना सकते हो। Thank you. Like share ज़रूर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़, सब्सक्राइब नहीं करते हो और कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आप बच्चे के लिए देखो कितना सुंदर सा बना हुआ है, सॉफ्ट सा भी यार, बहुत कम ऊन लगी होगी तभी इसका वजन तो करा नहीं मैंने, कमेंट बॉक्स में लिख दूँगी कि कितने ग्राम में बना है। Thank you. तो सिलाई ऐसी हो जाएगी, थोड़ा सा रह गया तो इसको मैं सिल दूँगी। देखो क्यूट सा स्वेटर, बेबी जब पहनेगा तो एकदम सॉफ्ट सा भी है, ये सॉफ्ट ऊन है तो बेबी के लिए सॉफ्ट ऊन का ही बनाना चाहिए। और ये उल्टी साइड है, तो यहीं से मैंने उल्टे फंदे डाल दिए थे, जितना मैंने आगे से डाले थे उल्टे फंदे उसी हिसाब से मैंने पीछे से भी उल्टे फंदे डाल दिए थे।